Contents are used for educational purpose under fair use. Copyright disclaimer under section 107 of the Copyright Act 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news reporting, teaching, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by.
Hello friends, welcome in my YouTube channel gun point पे knowledge.
तो दोस्तों आज हम देखेंगे कि अगर आपका यूनियन बैंक की जो Vyom application है उसका login pin जो है अगर एक्सपायर हो जाता है तो उसके बाद आपको कैसे एक नया login pin बनाना है। तो मैं आपको लॉगिन करके दिखा देता हूँ। आप पिन भी डाल सकते हैं और फिंगर से भी ओपन करने की ट्राई कर सकते हैं, लेकिन आपके पास कुछ इस तरीके से आएगा, your login pin expired, kindly reset your login pin. तो आपको login pin को फिर से रीसेट करने के लिए या फिर से बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक और बार लॉगिन के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा।
यहाँ पर जो आपको लाल लाल सा दिख रहा है, मैं आपको एक बार जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा आ रहा है हैविंग ट्रबल लॉगिन इन, तो और क्वेश्चन मार्क। तो इसके ऊपर आपको एक बार क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आपको दो तीन ऑप्शन दिखाई देंगे आपको login pin को रीसेट करने के लिए। पहला आपको डेबिट कार्ड दिखाई दे रहा है और दूसरा आपको इंटरनेट बैंकिंग। तो जो भी आपके पास है उस हिसाब से आप कर लीजिए। मेरे पास डेबिट कार्ड है तो मैं डेबिट कार्ड से करूँगा। तो अब आपको यहाँ पे सबसे पहले डेबिट कार्ड का नंबर मांगा जा रहा है, तो यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड का नंबर लिख देना है। और फिर यहाँ पे आपसे आपके डेबिट कार्ड की एक्सपायरी डेट मांगी जा रही है, तो यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड का एक्सपायरी डेट लिख देना है। और यहाँ पे ट्रांजैक्शन पिन मांगा जा रहा है, तो यहाँ पे आपको जो भी आपका ने ट्रांजैक्शन पिन सेट कर रखा है वो ट्रांजैक्शन पिन डाल देना है। तो यहाँ पे आप क्वेश्चन पूछा जा रहा है आइडेंटिफाई बिगेस्ट नंबर, तो जो भी आपका बिगेस्ट नंबर है वो यहाँ पे लिख देना है। तो जैसे कि मैंने डिटेल फिल कर दी, अब यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो अब आपसे यहाँ पे पिन को सेट करने के लिए बोला जा रहा है, तो आपको चार डिजिट का कोई भी पिन सेट कर देना है और फिर उसी पिन को आपको नीचे डालना है और सेम डालना है, कोई भी अलग मत करना क्योंकि सेम पिन आपको कंफर्म करना है। तो जैसे ही आप दूसरा पिन डालेंगे तो उसके नीचे आपको यहाँ पे सबमिट का बटन दिख रहा होगा, इधर सबमिट के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो मैं अभी पिन डाल देता हूँ। तो देखिए मैंने पिन डाल दिया है। तो अब मैं यहाँ पे सबमिट कर देता हूँ। तो जैसे ही मैं सबमिट के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए मेरा पिन जो है सेट नहीं हुआ है। यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो आपने ट्रांजैक्शन पिन है वो पिन आप नहीं डाल सकते, तो आपको यहाँ पे कोई दूसरा पिन डालना होगा जो ट्रांजैक्शन पिन से अलग हो। ट्रांजैक्शन पिन आप यहाँ पे नहीं डाल सकते, तो मैं कोई दूसरा पिन डाल के ट्राई करता हूँ।
तो मैं यहाँ पे कोई दूसरा पिन डाल दिया है। अब इस बार मैं सबमिट करके देखता हूँ और यहाँ पे देखिएगा इस, इस बार सबमिट हो गया है। तो उम्मीद करता हूँ आपको अपना ट्रांजैक्शन पिन किस तरीके, सॉरी login pin किस तरीके से चेंज करना है या बदलना है आपको पता चल गया होगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो पे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching.